हेलो फ्रेंड्स इस वीडियो में हम शेयर करने जाने है linear equation into variables इसके अंदर दो चीजे हैं एक तो equation क्या है और एक variables क्या है equation मेरी कुछ भी relation जो होता है entity के बीच में equation define होती है variables के थू like variables मेरा कुछ भी हो सकता है जो चीज जिसकी value vary करती रहे कुछ भी value हो सकती है equation कैसे कोई भी relation मेरा variable कोई भी relation जो मेरा variables के बीच में होगा उसे मैं equation क्या सकता हूँ like suppose I am having two variables like x और y और इनके बीच में मेरा relation है suppose plus is equals to 8 तो ये मेरा एक टैप का equation है इसके अंदर मेरा एक variable ये है दूसरा variable मेरा ये है इसे मैं name देता हूँ constant क्योंकि ये value मेरी same value तो हम इस वीडियो में सीखने जा रहे हैं कि how to solve linear regression in two variables it can be ये दो तरीके से हो सकती है एक तो होता है मेरा substitution substitution method और एक मैं कह सकता हूँ compare method like मेरे go अब आप देखेंगे कि हम कैसे solve करते है ये मेरे दो method है मेरे पास दो equations है like एक question है मेरे पास इसके अंदर क्या है मेरे पास एक equation है 2x plus 3y is equals to 34 ये मेरी first equation है और second equation मेरी x plus y divided by y is equals to 13 by 8 ये मेरी second equation है अब हम ये देखेंगे इन्हे solve कैसे किया जाता है मैं पहले इस वाली को ये जो equation है second equation इसे मेरे change कर रहा हूँ transform कर रहा हूँ like x plus y यहां मैंने cross multiply कर दो हूँ means like this and this is equals to 13 by तो ये मेरा हो जाएगा 8x plus 8y is equals to 13y ओकी यहां पर मैं इसे इधर ले जाँ हूँ तो ये मैं लिख सकता हूँ 8x is equals to 5y ये एक तरीके का मेरे relation है इसे मैं लिख सकता हूँ 8x minus 5y is equals to 0 मैंने second इस equation को transform कर दी है अब मैं क्या कर हूँ इन दो equation को लोगा like मेरे को x और y की value निकाल ली है तो मैंने ले लिए 2x plus 3y is equals to 34 and second one is ये मेरा second equation है अब compare method में क्या होता है like मेरे पास ये 2x है ये 3y है ये 5y है ये 8x है compare में क्या होता है मेरे को या तो मैं इसे same करूँ हूँ इसके साथ ये इसे same करूँ हूँ इसके साथ मैं कुछ भी same कर सकता हूँ तो अम मैं क्या सेम करूँ आङ यहां पे ? is equal to 170 and this one is 24x minus 15y is equal to 0 यह मेरी दो equation हो गए यहाँ पर मेरे को same करने यह same करने के reason यह है कि मैं इन्हें cancel out करके एक particular value निकालू हूँ आ x की तो मैं इन दोनों equation को add करने में अगर in case में कोई subtract करना होता तो मैं क्या करता है यहाँ positive sign है तो इसे negative कर देता है यह negative है तो positive next question में या कोई next उसमें हम देखेंगे कि subtraction में symbol कैसे change होता है like यह addition है तो यह मेरा plus है यह एक negative है means मैं इसे cancel out कर दूँआ तो यह मेरा हो जाएगा 34x is equal to 170 ओके तो यहाँ से मेरे को x की value मिल जाएगी 170 divided by 34 which is equal to 5 ओके यहाँ से मेरे को value मिल गई है अब मैं क्या करूँआ यह जो मेरा relation था यहाँ से मैं y की value मिकाल सकता हूँ कैसे इस 5 को मैं यहाँ substitute कर दूँआ x में like 8 into 5 इस x को यहाँ ले आँँआ minus 5y is equal to 0 ओके तो 5y is equal to 40 इस 5y को इदर ले गए तो यह sign convert हो जाएगा तो यहाँ से में इरको y की value मिलती है ए तो इस तरीके से मैं x और y की value निकाल सकता हूँ यह तो मेरा compare method है substitute method के लिए क्या गरेंगे आइए रेखें यह तो मेरा compare method हो गया दा substitute method के लिए अब यह वाली value मैं first equation में substitute करूँ कैसे मैं y की value निकाल जो हूँ यहाँ पर 8x plus 5 यह value value मैं यहाँ substitute कर जो हूँ means 2x plus 3 into 8x plus 5 is equal to 34 means यहाँ पर LCM लेने के बाद you get 10x plus this is my 24x divided by 5 is equal to 34 okay and this would become 34x is equal to 34 4 multiply by 5 means यह cancel out करने के बाद x की value मेरी 5 आदी यहाँ से मेरा को x की value 5 आदी यह वाली value मैं यहाँ substitute कर जो हूँ means y is equal to this and after cancellation it would become it यह मेरा substitute method है ओके आईए अब एक और numerical देखते है इसमें मैं डिसकेस करूँ हाँ only compare method both method are simple only you have to focus on the type of like procedure okay my question is question is 2p plus 3 cube is equals to 18 यह मेरी first equation है and my second equation है 2p is equals to q plus 2 okay अब आप यहाँ पर क्या देख रहे हैं मेरे पास यह दोनों same है means मेरे को कोई factor multiply नहीं करना है इस equation को मैं transform कर दूँआ like this and like this okay मैंने कहाता subtraction देखेंगे subtraction में क्या होगा यह positive sign है यह negative तो subtraction में यह negative हो जाएगा यह positive हो जाएगा और यहाँ पर positive है यह negative हो जाएगा तो इससे क्या होगा यह cancel हो गया मेरा और यह हो जाएगा मेरा 4Q is equals to 16 like this and Q would become 16 by 4 is equals to 4 and substitute this value in this and you will get the value of P means 2P is equals to 4 plus 2 and P would become 6 by 2 is equals to 3 यह तो मेरा method हो गया यह मेरा compare method है आएगे हम इसी question को substitute method से भी कर देते हैं substitute से क्या होगा 2P की value में यहाँ substitute कर दूआ like यह मेरा second method है यह मेरा second method है इसमें क्या होगा मैं 2P की value इसमें substitute कर दूआ means मेरी पैली equation थी 2P plus 3Q is equals to 18 और 2P की value substitute करने पाद के 2P की value है Q plus 2 plus 3Q is equals to 18 means 4Q is equals to 16 Q की value हो जाएगी मेरी 16 divided by 4 is equals to 4 इसी वाली value को मैं इसकी इन दौन में से किसी भी equation में substitute करके P की value निकाल सकता हूँ Like मैंने इसे इस case में मैं first में substitute कर देता हूँ Like 2P is plus 3 into 4 is equals to 18 Like 2P plus 12 is equals to 18 and 2P is equals to 18 minus 12 which is equals to 6 and P would become 6 by 2 is equals to 3 यह दो मेथड है इन दोनों मेथड से हम linear equation in two variables solve कर सकते हैं Like इसका use के है आपकी multiple questions में equation form होती है काफी competitive exams में ऐसे questions आते हैं आपकी equation form होती है तो ओन equation को solve करने के लिए इन methods के use किया जाता है तो यह method आपको help करेंगे काफी competitive exams में और maybe इनके direct applications भी आ जाएं तो यह था linear equation in two variables और related videos, aptitude and reasoning videos and other videos के लिए subscribe कीजिए हमारा channel and friends इसे share कीजिए अपने friends के साथ भी जिसे की उन्हें भी help मिले इस topic को समझने में और help मिले इस topic को cover करने में तो subscribe करें हमारा channel और share भी करें Thank you guys